मारूतिवालों ने अपनी ब्रेजा की बड़ी ब्रेंग विटारों को इंडेल मार्केट के लाउंच कर दिया है फाइनली इस गाइड़ी के अंदर आपको एक माइड हाइबिरिट, स्ट्रॉंग हाइबिरिट और और आल विल ड्राइड टीन चीजों का ओप्शन देखने को म यहाँ पर आपको फर्जी वेरियंट्स देखने को नहीं मिलते हैं जिनका कंपनी यूज प्राइस कम दिखाने के लिए करती है जो वेरियंट देखा हुआ है यूसपुल देखा हुआ है अगर आपको इस गाइड़ी का माइल हाइबिरिट मैनुल वेरियंट चीए तो यह सबसे महेंगी कार भी बन जाती है अब अकर मैं मेरे परसल ओपीनियन की बात करूं तो भी मेरे को यह पसंद आई है लेकिन पसंद आने के साथ साथ ही इस गाइड़ी में में को दो-तिन कमिया लगी है फिर दो-तिन प्रोब्लम लगी जो कि मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं तो अकर आप इंटरस्टेट हो तो प्लीज वीडियो एंड तक द और सीधा ग्रेंड टार के अंतर प्लेस करें गया है जैसे कि इसके एसी कंट्रोल इसका टाच स्क्रीन सिस्टम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर स्टेरिंग विल और दोर हैंडल और पैनल मारुति ब्रेजा के साथ में भी यह गाइड़ी बहुत ज़्यदा पार्ट शेर करती ह है और करें भी क्यों ना लगबख सेम ही है तो यह पार्ट शेरिंग जो है वो इस गाइड़ी की सबसे बड़ी प्रब्लम है अगर आप 16-17 लाग रुपे लगा कर एक प्रीमियम स्टूबी खरीद रहे हो तो आपको पार्ट जो है वो तो नए देखने को मिलने चीए एक 10 10 लाग रुपे ली हैजबेक और 16-17 लाग रुपे की स्टूबी के अंदर सेम पार्ट दर दोता है देखो पार्ट शेरिंग की प्रब्लम मारुची की सारी गाड़ियों के साथ मैं इनकी जो अल्टो केटन आती है उसके अंदर जो डोर हैंडल देख रखा हुआ है वो सेम सेम आपको इस वाली ग्रेंट विटा था के अंदर देखने को बल जायाएगा खाली उसके ओपर क्रोंग टिप अड़ कर दिया इन्हों है इंजन को किसी भी तरह से क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं इंजन बहुत साथा बढ़िया है रिफाइंट भी और मारुची का परेश्यन इंजन देखनी को मिलता है जो किए वेसे साथ में आपको ब reflective म्लेज ऑर वह को रहा हुआ है तो यह इंजन आ प्रफरमेंस निकाल पर लेकिन अगर आपको इंजन में पावर वगरा से मतलब नहीं है आपको खाली माइलेज ची और रिलाइबिट ची एंजन से तो पर ये इंजन आपके लिए बना हुआ है अब अगर आपको ग्रेंड विटारा पसंद रहे लेकिन इसके इंजन से प्रावलम है तो भी मारूती न अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करना चैनल सब्सक्राइब करना जाइन जवाद धन्यवाद खत्म